आप लोग कैसे हो मैं अच्छी हूँ आज मैं सुभी सुभी ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ तो पहले मैं गरम पानी पी लूगी और उसके बाद घर को थोड़ा क्लीन कर लूगी अभी कपड़ी भी वश हो गया है अभी बैलकनी में सुखा लेती हूँ आज वेदर बहुत ही अच्छा है और आज मैं ब्रेक्वस्ट में बनाऊंगी सैंडविच जो बहुत ही सिंपल रसिपी है अभी आपके साथ शेयर करूंगी तो सैंडविच बनाने के लिए मैंने अलरड़ी गाजर को कट कर लिया है इधर मैंने दो गाजर को कट किया है किदर मैंने दो खीड़ा लिया है और खीड़ा को राउंड शेप में कट किया है इधर मैंने एक मेडियम साइज का आलू लिया है आलू को भी राउंड शेप में कट किया है अभी मैं आलू को और गाजर को बॉयल कर लूँगी जब थोड़ा पानी बॉयल होना स्टाट हो जाएगा मैं सॉल्ट एड़ कर रही हूँ गाजर और आलू बॉयल होने के बाद मैं उसको फ्राई कर लूँगी इसके लिए थोड़ा से बॉटर लिया है रिफाइन ओयल भी ले सकते हैं कड़ाई पे बटर एड़ कर दिया है अगर होने के बाद मैं अभी गाजर एड़ कर रही हूँ मैंने अल्वरीडी गाजर को बॉयल कर लिया था इसलिए ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूद नहीं है हलका सा चला लूँगी क्योंकि मैंने बटर एड़ किया है और बटर के लिए टेस्ट और भी एनैंस हो जाएगा अगर सा सॉल्ट एड़ कर रही हूँ अब अपने हिसाब से सॉल्ट एड़ कीजेगा और हलकी हाथों से थोड़ा चला लूँगी गाजर हलका सा फ्राई हो गया है अभी मैं सैंड़िच ब्रेड को सेख लूँगी ब्रेड सेखने के बाद अभी मैं एड़ कर दूँगी गार्लिक मियोनीज आप भी इसे एड़ करके देखिएगा टीस्ट बहुत ही अच्छा लगता है जो भी फ्लेवर आपको अच्छा लगता है वो आप एड़ किजेगा मुझे गार्लिक मियोनीज बहुत ही अच्छा लगता है इसलिए मैं गार्लिक मियोनीज एड़ कर रही हूँ मियोनीज एड़ करने के बाद अभी मैं एड़ कर रही हैं बॉयल डालू अब एड़ कर दूंगी गाजर जिसे मैंने बॉयल करके थोड़ा सा बट्रस दे के फ्राइ कर लिया था अभी मैं एड़ कर दूंगी खीरा मैंने ब्लेक पेपर पाउडर भी डाल दिया है अभी मैं सेज वान चीज स्लाइस डाल रही हूँ अगर आपके पास सैंडविच में कर रहा है तो बहुत अच्छा है अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है मेरे तरह आप तावा में कर सकते हैं तावा थोड़ा गरम होने के बाद थोड़ा से बटर एड़ कर रही हूँ अभी बटर भी अच्छे से गरम हो गया है अभी मैं आड़ कर दूँगी ब्रेड को और जहलके हातों से प्रेस कर दूँगी एक साइड अच्छे से प्रेस करने के पाद मैं दूसरे साइड हुंती के हेल्प से अच्छे से प्रेस कर दूँगी और हो गया हमारा सैंड्विच अभी रेड़ी अभी मैं सैंड्विच को मेडिल से कट कर लूगी यह खाने में एजी होता है आप यह रेसिपी ज़रू ट्राइ किजेगा क्योंकि यह बहुत ही सिंपल सा है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है अभी मैं टोमीटो किच्च पी ले लिया है इसके साथ खाने में और भी अच्छा लगता है तो मैं ब्रेक्फस कर लेती हूँ फिर आप लोगों से बात करूंगी मैं लॉकडाउन से एक दिन पहले हेर कट किया था अभी लेंद तो बढ़ गया है मैंने इतना शॉट किया था हेर अभी लेंद बढ़ गया इसलिए हेर कलर इधर से इधर आ गया है इधर पूरा ब्लैक दिख रहा है मुझे अच्छा नहीं लग रहा है इसलिए मैं आज हेर कलर करूंगी और मैं हेर कलर यूज़ करती हूँ स्ट्रिक्स का बरगंडी कलर 3.16 नंबर तभी वो एपलाई करूंगी और फिर देखते हैं कैसा लगता है और पूज़ा का टाइम है तो थोड़ा मेक ओवर अच्छा लगता है मुझे पूरा हेर कलर करने के लिए दो बॉक्स लगता है आपको ये आनलाइन में मिल जाएगा और मुझे इसका प्राइस पढ़ा था 149 रुपीज पर बॉक्स और इसका नंबर अब देख सकते हैं 3.16 बॉक्स के अंदर रहता है एक डेवलापर, क्रीम हेर कल लगताने के लिए एक ब्रॉश 4 कंडिशनर के सैशे एक इंस्ट्राक्शन रहता है कि आपको कैसे अपलाई करना है और कितना मिनट के लिए रखना है और क्लब्स तो पहले मैं हेर कलर कर लेती हूँ फिर आप लोगों से बात करूँगी तो मैंने हेर वश भी कर लिया है और ड्लाई कैने के बाद अभी अप लोगों से बात कर रही हूँ अप लोगों को पता है लिए बर्गंडी कलर घर के अंदर उतना समझ में नहीं आएगा ये सन्लाइट में भी अच्छे से कलर समझ में आता है तो मेरा कलर तो हो गया है अभी लंज कर लेती हूँ आज मैंने बनाया है लंज में पपाया अलू दे की फिशकरी एक authentic बिंगॉली डिश है बहुती टेस्टी है और बहुती सिंपल है यह रेसिपी मैं कभी और आपके साथ जरूर शेयर करूंगी और बनाया है अमरंथा स्लीफ फ्राइ यह रेसिपी मैं आपके साथ शेयर की हूँ लिंक में डेस्क्रिप्शन बॉक्स और उपर आई बटन में डाल दूँगी प्री बज़रे सामके सारे छे और आभी थोड़ा टाइम है इसलिए मैं सोच रही हूँ कि नेर पॉलिश लगा लेती हूँ तो चलिए अभी दिखाती हूँ पांच मैंने निकाला है उसमें से देखती हूँ कौन सा अपलाई करूँगी तो चलिए दिखाती हूँ उपको पहले मैं थोड़ा चाई बना लेती हूँ चाई पीने के बाद आपके साथ नेर पॉलिश शेयर करूँगी देखती हूँ कौन सा अपलाई करूँगी आप में इसे इविनिंग में किस-किस को चाई पीना पसंद है आप लोग कमेंट बॉक्स पे जरूर कमेंट किजेगा अभी के लिए मैंने पांचो नेर पॉलिश निकाला है देखते हैं इसमें से कौन सा अपलाई करूँगी जो पर्पल है और नेक्स्ट वाल जो औरंज इश है ये दूनों मैट है और रेड और बुव ये नॉर्मल सा शायनी सा है और जो ग्लीटर है वो तो नेल पेंट के उपर लगाऊंगी तो देखते हैं इसमें से कौन सा अपलाई करूंगी तो मैंने डिसाइड किया कि ब्लू लगाती हूं यह ब्लू कलर अच्छा लग रहा है और उसके ऊपर एक लिटर लगाऊंगी मैंने नेल पेंच अपलाई कर लिया है यह देखिए आप लोगो कैसा लग रहा है मुझे तो टॉप के साथ कलर मैंच कर गया है अगर आपको यह ब्लॉग थोड़ा सभी अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक शेर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मैं आप सबसे फिर मिलूंगी एक नया ब्लॉग के साथ तिल देन बी हैपी बी सेफ कीप स्माइलिंग थैंक यू फो वाचिं रॉग कैन्वस